Audio Jungle.
Nia Sharma एक भारतीय हिंदी टेलीविज़न की जानी मानी अभिनेत्री हैं। nia sharma ने स्टार प्लस के सीरियल एक हज़ारों में मेरी बहना है में मानवी का किरदार निभाया था। उन्होंने जी टीवी के सीरियल जमाई राजा में रोशनी के रूप में भी लीड रोल का अभिनय किया था। निया की एक्टिंग को लोगों ने बहुत सराहा है और उन्हें बहुत प्यार भी दिया है। nia sharma का जन्म 17 सितंबर 1990 को रोहिणी, दिल्ली में हुआ था। उनका असली नाम नेहा शर्मा है, लेकिन जैसे जैसे उन्हें समझ आया कि ये नाम बहुत सी लड़कियों ने रखा है तो उन्होंने अपना नाम नेहा से बदलकर निया कर दिया। वह अपने परिवार की सबसे छोटी बेटी हैं। nia sharma का एक बड़ा भाई है जिसका नाम विनय शर्मा है। निया के पापा का देहांत बहुत पहले ही हो चुका है। निया की माँ का नाम उषा शर्मा है। निया अपने माँ और भाई के बहुत करीब हैं। निया ने अपने स्कूल की पढ़ाई Saint Xavier senior secondary school Delhi से पूरी की है और कॉलेज की पढ़ाई Jagannath institute of management science Rohini New Delhi से मास कम्युनिकेशन में पूरी की है। निया ने अपने करियर की शुरुआत सन 2010 से की थी। अपनी मेहनत और लगन की वजह से निया ने कुछ सालों में ही खुद को सफल अभिनेत्रियों की लिस्ट में शामिल कर लिया है। nia sharma ने अपने करियर की शुरुआत काली एक अग्नि परीक्षा सीरियल से की थी। ये सीरियल स्टार प्लस चैनल पर सितंबर 2010 से मार्च 2011 तक दिखाया गया। निया ने इस सीरियल के बाद एक और सीरियल बहने में मुख्य किरदार का अभिनय किया था। इस सीरियल को भी स्टार प्लस पर दिखाया जाता था और कुछ कारणों की वजह से अप्रैल 2011 में इसे बंद करा दिया गया। 2011 में निया ने अपने अभिनय से देश दुनिया में अपनी पहचान को एक अलग मुकाम तक पहुंचाया और इस सीरियल का नाम था एक हज़ारों में मेरी बहना, जिसमें निया ने मानवी के किरदार को अभिनय करके सफलता को चूमा था। इस सीरियल में बहनों के प्यार को दर्शाया गया था, जिसमें निया के किरदार यानी कि मानवी को कैंसर होता है और इस बीमारी से लड़कर वो अपनी ज़िंदगी को एक बार फिर से जीती हैं। इस सीरियल को अक्टूबर 2011 से सितंबर 2013 तक स्टार प्लस पर दिखाया गया। 2014 में निया ने जी टीवी के सीरियल जमाई राजा में रोशनी के किरदार को अभिनय किया था। ये सीरियल अगस्त 2014 से मार्च 2017 तक टीवी पर दिखाया गया। इस सीरियल में वैसे तो nia sharma के अभिनय को लोगों ने बहुत प्यार दिया, लेकिन निया ने 2016 में इस सीरियल को अलविदा कहने का फैसला लिया था। निया ने इस सीरियल को छोड़ने के बाद 2017 में विक्रम भट्ट की वेब सीरीज ट्विस्टेड में फीमेल लीड रोल किया था। निया ने इस वेब सीरीज को पूरा करने के बाद कुछ खतरों के साथ खेलने का फैसला लिया और कलर्स टीवी के रियलिटी शो फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी सीजन 8 में पार्ट लिया। शो के कुछ हफ्तों के अंदर ही निया शो से एलिमिनेट हो गई, लेकिन कुछ समय बाद वाइल्ड कार्ड एंट्री के रूप में निया ने शो में वापसी की। शो में वापस आने के बाद निया का प्रदर्शन काफ़ी काबिल तारीफ था। निया ने शो में टॉप 5 फाइनलिस्ट में खुद का नाम शामिल किया था।
निया ने सन 2018 में कलर्स के सीरियल इश्क में मरजावा में लीड रोल का अभिनय किया था। इस सीरियल में निया ने आरोही कश्यप का किरदार अभिनय किया था। ये सीरियल वैसे तो सीरियल किलर पर आधारित था, जिसमें आरोही के किरदार की हमशक्ल लोगों को मारती थी और सारा इल्जाम आरोही के ऊपर डाला जाता था। ये सीरियल कलर्स चैनल पर सितंबर 2017 से जून 2019 तक दिखाया गया। फिलहाल nia sharma एक वेब सीरीज में दिखाई दे रही हैं। सीरीज का नाम है जमाई 2.0, जिसमें वो रोशनी का किरदार अभिनय कर रही हैं। ये वेब सीरीज जी फाइव पर दिखाई जाती है। nia sharma ने 2016 में ईस्टर्न आई न्यूज़पेपर में टॉप 50 सबसे सेक्सी एशियाई महिला की लिस्ट में अपना नाम तीसरे नंबर पर दर्ज किया। nia sharma की लव लाइफ की बात की जाए तो उनका नाम सबसे पहले एक्टर वरुण जैन के साथ जुड़ा था। इनका रिश्ता टूटने की खबरों के साथ कुशल टंडन के साथ चल रहे सीक्रेट लव की खबरें भी सुनाई देने लगी थी। कुशाल और निया ने एक हजारों में मेरी बहना है सीरियल में एक साथ काम किया था। कुछ समय बाद कुशाल और निया का रिश्ता भी टूट गया और कुशाल का नाम बिग बॉस की विजेता गौहर खान के साथ जुड़ गया। निया फिलहाल सिंगल हैं और अपने काम के प्रति सारा वक्त स्पेंड करती हैं। आने वाले समय में निया कुछ और प्रोजेक्ट्स की हामी भरने वाली हैं और अपने फैंस के बीच कुछ और यादगार किरदारों को पेश करने वाली हैं। दोस्तों, ये थी nia sharma की लाइफस्टाइल और उनकी Biography. आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।